मेरा नाम है Sangeeta and welcome to my YouTube channel cook with Sangeeta. Hello दोस्तों, आज हम बनाएंगे दो South indian chutney. सबसे पहले हम बनाएंगे नारियल की चटनी। नारियल की चटनी के लिए मैंने यहाँ पे एक कप नारियल लिया है जिसे कट करके रख रखा है, दो भुने चने, पाँच हरी मिर्च और चार बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे दही के लिए हैं। अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट को जार में डाल लेंगे और इन्हें ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए मैंने सारे इंग्रेडिएंट अपने जार में डाल दिए हैं। दही से ही चटनी में थोड़े से खट्टा टेस्ट आ जाएगा। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक डाला है। नमक को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक कप पानी लिया है। तो पानी को आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिए ताकि जो चटनी है वो ज़्यादा ना थिक बने ना ज़्यादा रनी बने। अब मैं इन्हें मिक्सर में डाल के अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो देखिए नारियल की चटनी अच्छे से ब्लेंड हो गई है, लेकिन अब हम इसमें तड़का बाद में लगाएंगे। उससे पहले हम अपनी लाल चटनी की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं छः लाल टमाटर, दो प्याज, सात लहसुन की कलियाँ और पांच लाल मिर्च जिन्हें मैंने पहले से ही गर्म पानी में भिगो के रख रखा था। अब हम इन्हें जार में डाल के ब्लेंड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक लिया है। अगेन आप नमक को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा पानी नहीं डाला, बस जो मिर्च मैंने पानी में भिगो के रख रखी थी वही पानी मैंने यहाँ पे जार में डाल दिया है। अब हम इन सारे के सारे इंग्रेडिएंट को जार में जाके ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए लाल चटनी भी रेडी हो गई है। अब हम एक ही साथ इन दोनों चटनी को तड़का लगा देंगे। मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून ऑयल लिया है जिसे अच्छे से गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच राई ली है जिसे सरसों भी बोलते हैं, चुटकी भर हींग और दो लाल मिर्च ली हैं। जैसे ही लाल मिर्च बन जाएगी उसके बाद मैंने यहाँ पे करी पत्ते लिए हैं। आप आठ से दस करी पत्ते ले सकते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पे एक चम्मच चने की दाल और एक चम्मच उड़द की दाल ली है। अब हम इसे कलची से तब तक चलाएंगे जब तक कि दाल भुन ना जाए। तो जैसे ही दाल हमारी भुन जाएगी, रोस्ट हो गई है, तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और जो आधा टेम्परिंग है, जो आधा तड़का है, वो हम नारियल की चटनी के ऊपर गार्निश कर देंगे। तो देखिए नारियल की चटनी हो गई है एकदम रेडी और कितनी टेस्टी और यम्मी लग रही है। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और बाकी बचे हुए तड़के में हम लाल चटनी को तड़का लगाएंगे। हम यहाँ पे लाल चटनी को इसलिए पकाते हैं ताकि लाल चटनी में जो लहसुन और जो प्याज का जो कच्चा फ्लेवर है ना वो ना रहे। तो इसे हम पाँच से सात मिनट तक अच्छे से पकाएंगे जब तक ये थोड़ी थिक हो जाएगी और इसमें जो कच्चा फ्लेवर है ना वो भी नहीं आएगा। तो देखिए हम इसे चटनी को कंटिन्यूसली कलची से आप चलाते रहिए जब तक इसमें एक अच्छा सा उबाल ना आ जाए। मैंने यहाँ पे कुछ अब मसाले ऐड नहीं करने हैं।
दोस्तों, आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट भी मिलती रहे। देखिए, चटनी तो अब एकदम रेडी हो चुकी है। मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम कर दी है बंद। तो देखिए कितना आसान है South indian chutney को बनाना। तो इस तरह से आप इस चटनी को बना के सकते हैं और इडली, सांभर या किसी भी प्लेन डोसे के साथ आप इसे आसानी से सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, thank you for watching my video और आप भी प्लीज़ इसे ट्राई करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में फीडबैक देना ना भूलें। Bye bye.